Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं हम लोग जो B.Ed Entrance Exam 2022 की बात करने वाले हैं। 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखो, आप किसी बुक लेने की जरूरत नहीं है, आप किसी नोट्स को लेने की जरूरत नहीं है, आप किसी क्लास को अटेंड करिए बस। मैं यही चाहता हूँ, खाली बुक बुक पैसे मत डालिए, मैं आपको बुक का पीडीएफ पूरा दे रहा हूँ, कोई इशू नहीं है, आपको दिक्कत ही नहीं आने वाली। मतलब यार हम सब कुछ आपको इतना कम पैसे में दे रहे हैं, प्रोवाइड करा रहे हैं, और उसके बाद में आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो आप हमारे बुक को भी डाउनलोड कर सकते हैं। बुक को हमने एप्लीकेशन बनाकर, मतलब ऐप बनाकर Play Store पर भी डाल रखा है, जो आप फ्री में कर सकते हैं। आप चाहते हो नहीं मुझे हमेशा चाहिए जो मेरी हो जाए, तो उसके लिए हमने अपनी अपनी जो हम हमारी एक साइट है, एक साइट है, उस साइट पे हमने उस उसको पीडीएफ को अपलोड कर रखा है, पीडीएफ पे डाउनलोड कर सकते हैं बहुत कम पैसे में। मतलब एक्चुअली उनतीस रुपए में आपको शायद मिल जाती है, ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में वो पूरी बुक मिल जाती है। और वही आपको कहीं बुक से लेके आते हैं बॉक्स से, वही आपको डेढ़ सौ दो सौ रुपये की बुक मिलती है, तो काफ़ी अलग है, ठीक है। अब मैं यहाँ बात करने वाला हूँ आपको B.Ed Entrance Exam के बस जीएस के क्वेश्चनों के लिए। मैं इस क्वेश्चन में 40 क्वेश्चन लेके आऊँ, 40 क्वेश्चन में से यही कहना चाहूंगा ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। आप डेली प्रैक्टिस कर लीजिए, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। ये मैं आपसे लिख के ले सकता हूँ मैं कि आपको फेल करने वाला नहीं। मतलब यहाँ से आपको कितने मिलने वाले हैं। देखो जीएस के जो क्लास है आपको पचास क्वेश्चन बनते हैं, आप केवल पच्चीस क्वेश्चन कराना पेपर में, आपको सौ परसेंट सिलेक्शन मिलने वाला है। एक गवर्नमेंट सीट जरूर मिलेगी आपको कॉलेज में, मैं आपसे खुद बोल रहा हूँ। लेकिन टारगेट आपका सही रहना चाहिए, टारगेट से आप फॉलो होंगे तब, ठीक है। पच्चीस को आपको बनना, मतलब ज्यादा देखो यार पचास में से आप पच्चीस पचास तो कर नहीं सकते ना, पैंतालीस कर सकते हो। बहुत ज्यादा धुरंधर जो होता है ना, मतलब कहते हैं दिन रात जीएस पढ़ रहा है, वो नहीं कर पाता, ठीक है। तो आप, मैं मिनिमम कह रहा हूं कि आप पच्चीस बड़े आराम से कर दोगे, कुछ भी हो जाए, ठीक है। पच्चीस का आप बिल्कुल राइट जाएंगे। तो इस तरीके से आपको तैयारी करना है। आप अपनी कितनी आपकी तैयारी बस एक बार ध्यान से देख लीजिए, आपके सामने क्वेश्चन है और आपके क्वेश्चन का आंसर देना है। पहला क्वेश्चन है, देखो, निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थल भारत से बाहर हुआ है? मतलब कि ऐसा कौन सी नदी है, इनमें आप देख रहे हैं गंगा भारत से भारत में ही हुई है, यमुना भी है, नर्मदा है, लेकिन जो ब्रह्मपुत्र आप जो नदी देख रहे हैं ब्रह्मपुत्र, ठीक है, तो जो ब्रह्मपुत्र नदी की बात की जा रही है, ये कौन सी, मतलब यहाँ बोला गया हमसे कौन से उद्गम स्थल है जो भारत से बाहर हुआ है, ऐसी कौन सी नदी है जिसका उद्गम स्थल बाहर से बाहर हुआ है, वो है बेटा ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल है वो है बाहर हुआ है, ठीक है, भारत में नहीं हुआ है, ठीक है बेटा। कहाँ हुआ है? ये तिब्बत से निकली है। कहाँ से निकली है? ये तिब्बत से निकली है। कभी पूछ ले कि ब्रह्मपुत्र का उद्गम का स्थल कहाँ है, तो आपको तिब्बत से है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे, जिसने ए दिया है बिल्कुल राइट होगा। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलता हूं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? एड्स तो जानते होंगे, एड्स एचआईवी के कारण होता है ये वायरस, ठीक है, एक बीमारी है एचआईवी वायरस के कारण होती है, और एड्स एक रोग होता है, अब आपको पता ही होगा ये क्या होता है। जो एड्स आप देख रहे हैं ए I D S बोलते हैं, इसकी फुल फॉर्म हमसे पूछिए कि इसकी फुल फॉर्म क्या होगी, ये फुल फॉर्म आपको बतानी है, बताओ फुल फॉर्म बताओ फटाफट, आपके सामने है। तो आपको सभी को पता है जो कह सकते हैं इक्वलेट इम्यूनो, ठीक है, डिफिशियंसी सिंड्रोम बोलते हैं इसको। ऑप्शन में जिसने सी दिया है, सी को लॉक किया है, बिल्कुल राइट होगा, सी वाले इज राइट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। और आपको पता होगा एड्स दिवस किस दिन मनाया जाता है। एक पूछ यहां से क्वेश्चन और बन जाता है कि एड्स दिवस किस दिन मनाया जाता है, तो जिसने भी दिया है एक दिसंबर, एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है, इस बात को याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसलिए मैं आपको जो भी क्वेश्चन बनते हैं क्वेश्चन वो सारे क्वेश्चन क्लियर कराता हूं। यहां आपसे पूछा गया जो यहां गया छिपी बेरोजगारी का जो परिमाप क्या है आपसे बोला गया है, परिणाम, सॉरी परिणाम क्या है, ठीक है। जो छुपी बेरोजगारी होती है उसका परिणाम आपको बताना है, परिणाम क्या है छुपी बेरोजगारी का, ठीक है, जिसे हम प्रच्छन्न बेरोजगारी बोलते हैं, इसका परिणाम क्या है, इसका क्या रिजल्ट निकला है, रिजल्ट बताया ना, पर परिणाम का मतलब ये होता है रिजल्ट क्या है। तो आप सभी का आएगा जो कह सकते हैं अनुपादक जो कर्मचारी होती है उनकी संख्या में वृद्धि होगी तो क्या होगा, छिपी बेरोजगारी तो होगी, बेरोजगारी तो फैलेगी। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है <clears throat> डी परम सत्य आंसर होगा। डी की ओर लॉक करेंगे बेटा, डी, ठीक है, डी से लॉक करेंगे। चलो जस्ट मिनट, अब उसके बाद हमें क्या करना है ध्यान से देखेंगे। अब उसके बाद में ऑप्शन नंबर जिसने डी दिया है परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, इस क्वेश्चन को एक बार कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिए। इसमें आपको बताना है जो चंबल नदी है वो किस राज्यों से होकर जाती है, मतलब बहती है, मतलब जाती है, बात वही है, बहती है या फिर जाती है, किस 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 राज्यों से होकर जाती है या फिर बहती है, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर देना है। चंबल नदी है वो किन किन राज्यों से होकर बहती है या फिर जाती है, किन किन राज्यों से होकर निकलती है, ऐसे भी हो सकता है। तो आप सभी का आंसर आएगा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और राजस्थान। जिसने भी ऑप्शन नंबर सी को लॉक किया ना बिल्कुल राइट होगा, सी वाले परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखो पांचवा क्वेश्चन को देखो, आप अपने पास ये देख रहे हैं कि आप कितने क्वेश्चन को राइट कर पा रहे हैं। यहाँ चालीस क्वेश्चन है, यहाँ चालीस से इकतालीस क्वेश्चन आपको मिलेंगे देखने को, आप कितने क्वेश्चन राइट कर पा रहे हैं बस ये देख रहा हूं मैं। आपका लगभग यहाँ से बीस प्लस होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट तो होना चाहिए, तब आप बिल्कुल सही जा रहे हैं, कोई इशू नहीं आने वाला, ठीक है। आप बड़े आराम से, कोई दिक्कत नहीं, डेली आपको क्लास मिल जाती है, छह बजे से आप अटेंड करेंगे जीएस की क्लास को, आठ बजे से रीजनिंग की चलती है और नौ सॉरी दस बजे से, रात के दस बजे से चलती है हमारे लोगों की हिंदी की लाइव क्लास, अब उसको अटेंड करेंगे। यहां देखो बोला गया है वह वह इतालवी यात्री जिसने विजयनगर साम्राज्य का अत्यंत प्रशासनिक वितरण वर्णन किया वह कौन था, आपको बताना है। जो विजयनगर का, विजयनगर साम्राज्य का उसका उसने प्रशासनिक वितरण वर्णन किया था उसके बारे में बताना है। वो यात्री कौन था, वो इतालवी यात्री था, वो कहाँ का, उसका नाम क्या था, ये आपको बताना है।
बिल्कुल राइट होगा जिसने भी ऑप्शन नंबर बी को लॉक किया है, निकोलो क्वांटी, बिल्कुल राइट होगा जिसने भी ऑप्शन नंबर बी को लॉक किया है, बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यहां बोला गया है ध्वनि मापक इकाई को क्या कहते हैं? ध्वनि, जो ध्वनि को मापते हैं उस इकाई को क्या बोला जाता है? देखो ध्वनि को मापने के लिए डीसी बल का यूज करते हैं, आपको पता है डीसी बल में यूज किया जाता है, तो ऑप्शन नंबर जिसने दिया है डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलता है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? सातवां क्वेश्चन है कि हरित ग्रह, जो हरित ग्रह प्रभाव होता है, हरित ग्रह इफेक्ट बोलते हैं इसे, किस गैस से, किस गैस के अधिक मात्रा में होने पर पड़ता है? मतलब कौन सी गैस अधिक हो जाएगी तो जो ग्रीन हाउस इफेक्ट होगा वो क्या है, अधिक प्रवाहित होगा, मतलब बढ़ेगा, वो किसके गैस बढ़ने के कारण होता है? तो जिसने भी दिया है option number A carbon dioxide के कारण क्या होता है, जब कार्बन डाइऑक्साइड की गैस बढ़ती है तब ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए बिल्कुल राइट हो गया, ठीक है, ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है, आठवां क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो आपको पता है ये नैनीताल में तो स्थित है, नैनीताल में है, और किस जगह है? ये रामगढ़ में स्थित है, क्योंकि जिम करने कहाँ जाते हैं हम, कहाँ जाते हैं? नई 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 जिम खुली भाई में तो जाएंगे, तो इस तरीके से याद करो जिम करने कहाँ जाएंगे, नई नई जहां खुली है तो नैनीताल, और नैनीताल कहाँ और कहाँ ये रामनगर के पड़ता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, सुंदरबन। देखो सुंदरबन है, सुंदरबन डेल्टा आपने सुना होगा, सुंदरबन डेल्टा कौन नदी बनाती है आपको बताना है। सुंदरबन डेल्टा जो होती है वो कौन नदी बनाती है, ठीक है, आपसे पूछता है नमा क्वेश्चन, सुंदरबन डेल्टा है वो कौन बनाती है? तो बेटा देखो सुंदरबन की बात कर रहा है, सुंदरबन, सुंदरबन कौन बनाएगा? वो देखो पुत्र बनाएंगे, पुत्र जो पुत्र होंगे, ठीक है, पुत्र लोग बनाएंगे, तो पुत्र को याद कर लेना, गंगा नदी और गंगा और ब्रह्मपुत्र जो नदी है वो डेल्टा बनाती है, सुंदरबन डेल्टा। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ना, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ए, बिल्कुल ए इज राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, पर बहुत अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं ऐसे क्वेश्चन। दसवां क्वेश्चन आपको बताना है, शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार निम्नलिखित में से किन कार्य हेतु प्रदान किया जाता है? कौन से कार्य के लिए शांति स्वरूप जो भटनागर पुरस्कार है वो प्रदान किया जाता है? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है। सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे क्या रहेगा, एक बार सभी लोग बताएंगे दसवें क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट सेक्शन बताइए दसवें क्वेश्चन का आंसर। जी बिल्कुल राइट, जिसने भी दिया है विज्ञान, ठीक है, विज्ञान की विभिन्न शाखाओं के जो उल्लेखनीय योगदान हेतु दिया जाता है। ऑप्शन नंबर क्या है? Option number B is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, स्वतंत्रता के बाद, स्वतंत्रता के बाद जो रियासतों के एकीकरण में, एकीकरण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका किसके द्वारा निभाई गई थी स्वतंत्रता के बाद, ये बताना है। जो रियासतों थे उनके उनको एकीकरण के लिए सबसे महत्वपूर्ण जो भूमिका निभाई गई थी वो किसके द्वारा निभाई गई थी, ये वो हमसे पूछा गया। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट सेक्शन में बहुत ही बढ़िया, जिसने भी ऑप्शन नंबर ए को लॉक किया है सरदार, ठीक है, वल्लभ भाई पंत, बिल्कुल राइट होगा, पटेल हो जाएगा, ठीक है, वल्लभ भाई पटेल द्वारा करी गई, तो ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? चरकूला जो नृत्य है वो किससे संबंधित है? चरकूला नृत्य किससे संबंधित है? आप सभी लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे चरकूला नृत्य किससे संबंधित है, कमेंट सेक्शन में एक बार बताएंगे चरकूला नृत्य किससे संबंधित है। जी बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया, ये उत्तर प्रदेश से संबंधित है बेटा, उत्तर प्रदेश से चरकुला नृत्य है वो उत्तर प्रदेश से संबंधित है। जिसने भी ऑप्शन नंबर सी दिया है परम सत्ता आंसर होगा, परम सत्ता आंसर होगा चरकुला, ठीक है ना। <clears throat> बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन को चले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाँ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन को देखिए, हर्षवर्धन की, देखिए हर्षवर्धन की राजधानी कहाँ थी? जो हर्षवर्धन था उनकी राजधानी कहाँ थी? उन्होंने अपनी स्थापित की थी हर्षवर्धन ने राजधानी, वो कहाँ थी? कन्नौज की थी बेटा, कन्नौज थी। हर्षवर्धन की राजधानी क्या थी? कन्नौज थी। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी इज राइट होगा, ठीक है। हाँ, हर्षवर्धन की राजधानी कौन सी थी? कन्नौज थी, ठीक है। अपनाया था उसने, अपनी राजधानी बनाया था कन्नौज को। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है? यहां देखिए, यहां बोला गया है बुद्ध को, बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो पहला उपदेश सारनाथ में दिया था, सबके सामने दिया था, तो उस तरीके से याद रखिए सारनाथ। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे, ए इज राइट होगा, option number A is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जस्ट टू मिनट। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ बोला गया कंप्यूटर, कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया गया, तो कंप्यूटर की स्मृति का मापन किसके द्वारा किया गया था आपको बताना है, बताइए। स्मृति का मापन किया जाता है, ये समझ लीजिए, कंप्यूटर की स्मृति के मापन के लिए बिट्स, तो याद रखना बिट्स के द्वारा किया जाता है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। बिट्स के द्वारा किया जाता है, कंप्यूटर स्मृति का मापन किया जाता है, तो बिट्स के द्वारा किया जाता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी इज राइट होगा। यहाँ बोला गया है गोबी, ठीक है, कह सकते हैं कालाहारी, आटा कामा, आटाकामा और सहारा, ये क्या है? ये क्या है? ये किसके नाम देख रहे हैं? ये मरुस्थल के नाम है बेटा, ये मरुस्थल के नाम है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है ना, गौरी मरुस्थल होता है, काला कालाहारी मरुस्थल होता है, कालाहारी मरुस्थल, ठीक है, और आटाकामा जो है ये भी मरुस्थल का नाम है, और सहारा मरुस्थल है। तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी इज राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बोला गया है जैन धर्म के तेईसवें तीर्थक कौन थे? ये आपसे पूछा गया, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाता है, पहले तीर्थक पूछ लेता है, ठीक है, बिल्कुल, और उसके बाद में चौबीस में पूछ लेता है। देखो तेईस में थे वो थे पार्श्वनाथ, ऑप्शन नंबर सी की लॉक करेंगे, सी इज राइट होगा, ठीक है, जस्ट मोमेंट, सी को लॉक करेंगे, सी इज राइट होगा। उसके बाद में आता है देखो महावीर स्वामी की बात करें, और जो आपका हो जाएगा, देखो महावीर स्वामी ये चौबीसवें नंबर के थे, ये चौबीसवें नंबर के थे, ठीक है, ये चौबीस के नंबर के थे, आप इसको देखेंगे एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन को देखिए, अठारहवां क्वेश्चन का आंसर क्या होगा बताइए, अठारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा सभी लोग बताएंगे।
अठारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, देखिए एक बार। तो इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या होगा, देखो यहां बोला गया है डेल्टा नदी नहीं बनाती, कौन सी डेल्टा नदी में वो बनाती है, कौन सी हो जाएगा बेटा ऑप्शन नंबर अठारहवीं का। हेलो, तो यहाँ क्या रहने वाला है, तो जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर बी नर्मदा नदी, नर्मदा नदी क्या है डेल्टा नहीं बनाती है, तो ऑप्शन नंबर यहाँ बी लॉक करेंगे, ठीक है, अठारह का बी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका, इसको देखिए, कह रहा है किस पंचवर्षीय योजना के बाद, ठीक है, अनवर्त योजना जिसे कहते हैं रोमिंग प्लान को लागू किया गया था, बताइए। अनवर्त जो योजना चलाई गई थी वो चलाई गई थी, या इसको अनवर्त योजना को हम रोमिंग रोलिंग प्लान भी बोलते हैं, और इसकी जो लागू किया गया था वो कौन सी पंचवर्षीय योजना में किया गया था, तो जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर बी पांचवी पंचवर्षीय योजना में, ठीक है, जो रोलिंग प्लान था वो उसको एक्टिवेट किया गया था, चलाया गया था। ऑप्शन नंबर बी की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है बीसवां क्वेश्चन, कौन सा कर बोला गया है समाज के गरीब श्रेणी के समुदायों को, समुदायों पर बोझ बनता है। यहां बोला गया है तो कौन सा कर है जो गरीब लोग, जो, जो गरीब श्रेणी के लोग हैं उन पर, उनके समुदायों पर बोझ बन जाता है, वो कौन सा कर है? कर का नाम बताया, प्रत्यक्ष कर हो जाएगा, अप्रत्यक्ष कर होगा। बेटा जो गरीब लोग होते हैं, गरीब श्रेणी के लोग हैं, उन पे जो समुदाय पर एक बोझ बना बनता है वो होता है अप्रत्यक्ष कर। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी इज राइट होगा, बी की ओर जाएंगे, अप्रत्यक्ष कर हो जाएगा, ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक है। जो मतलब ये क्या होता है, ये ये क्या होता है, ये किसी अन्य व्यक्ति या फिर किसी संस्था द्वारा वसूला जाता है, जिसे अप्रत्यक्ष कर बोलते हैं, ठीक है, जो गरीबों से वसूला जाता है किसी संस्था के द्वारा। चलो यहां देखो बोला गया है, यहां बोला गया है इक्कीसवां क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा किस अनुच्छेद को संविधान का हृदय का आत्मा कहा गया है या फिर संबंधित किया गया है? तो हृदय की आत्मा किसे कहा गया है या किससे हृदय की आत्मा अंबेडकर जी ने किस आर्टिकल को कहा है? तो आप सभी को पता होगा, वो कहा था अनु, अनुच्छेद या फिर आर्टिकल नंबर 32 को, ठीक है। तो इज राइट होगा ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी इज राइट होगा, जिसे क्या बोला गया है हृदय और आत्मा बोला गया है, ठीक है, संविधान की हृदय बोला गया है, हृदय व आत्मा बोला गया है संविधान की, किसे? तो आर्टिकल 32 को। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया बी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन को देखिए, यहाँ कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा, कौन से प्रावधान के लिए संसद में विशेष बहुमत की आवश्यकता पड़ती है? कौन से प्रावधान के लिए होता है कि जो संसद होता है, ठीक है, पार्लियामेंट बोल सकते हैं उसको, विशेष बहुमत की आवश्यकता पड़ती है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? 22वें क्वेश्चन का आंसर सभी कमेंट सेक्शन में बताएंगे। मौलिक अधिकारों में परिवर्तन के लिए, मौलिक अधिकार, जब मौलिक अधिकार है हमारे, आपको पता होगा आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 12 से लेकर जो 35 तक है वो मौलिक अधिकार को वर्णन किया गया है। और इसमें क्या होता है, याद रखना, इसमें क्या होता है, जब इसमें परिवर्तन लाया जाता है तो हमें मौलिक अधिकार में परिवर्तन लाने के लिए प्रावधान, जो प्रावधान बनाएगा तो संसद में विशेष बहुमत की आवश्यकता पड़ती है, मतलब सबसे ज्यादा बहुमत होगा तभी सभी लोग कहेंगे कि भाई संसद में कि भाई इसमें परिवर्तन लाना चाहिए, तब परिवर्तन आएगा, वरना नहीं आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो तेईसवां क्वेश्चन है, किस अधिनियम में ने ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यावसायिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया है? तो ऐसी कौन सा ईस्ट इंडिया कंपनी को कर दिया था? तो वो था एक आर्टिकल, एक कह सकते हैं एक एक्ट था, एक अधिनियम था जिसको 1813 चार्ट्स अधिनियम के नाम से जाना जाता है, जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी के जो व्यापारिक एकाधिकार था उसको समाप्त कर दिया था इस अधिनियम ने, जो 1813 अधिनियम था। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे, चार्ट्स अधिनियम के नाम से जाना जाता है, ठीक है, या फिर चार्टर, चार्टर अधिनियम भी बोलते हैं इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बोला गया है, यहाँ चौबीसवां क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित में से किस राज्य में, किस राज्य में पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा होती है? देखो पश्चिमी देखो पंजाब है, हरियाणा, इनमें पश्चिमी विक्षोभ के कारण वर्षा होती है, जो क्या है समुद्र के तूफान के साथ आते हैं तेज और बादल बनता है अचानक और फिर बारिश करके चले जाते हैं बिन मौसम, तो वो पश्चिमी विक्षोभ के कारण होता है, वो पंजाब में होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ किसके ओर जाएंगे, ए की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं, यहाँ देखो पच्चीसवां क्वेश्चन है, पादप कोश का भित्ति मुख्य किससे बनी होती है? तो पादप कोश का जो भित्ति होती है वो आपको सभी को पता होगा, सेलुलोज से बनी होती है। तो ऑप्शन नंबर जिसकी जिसने दिया है सी परम सत्ता आंसर होगा, ये तो सभी को पता होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखिए, यहाँ बोला क्या छब्बीसवें क्वेश्चन है कि शक्ति का जो शक्ति का ऐसा ही मात्रा क्या होता है? शक्ति का मतलब पावर जो होती है शक्ति, उसका ऐसा ही मात्रा क्या होता है? तो आपको सभी को पता होगा होता है बाट, जो हम लेट को जानते हैं ना शक्ति के द्वारा, वो बाट होता है। पास्कल किसका होता है? ये बल, ठीक है। बल का क्या होता है? न्यूटन होता है। और आपको फोर्स किसका होता है? फोर्स, फोर्स न्यूटन का होता है ना, तो न्यूटन क्या होता है? फोर्स से रिलेटेड होता है, ठीक है। बल का मात्रा क्या होता है? न्यूटन होता है। और दाब का जो होता है, दाब का, दाब का होता है पास्कल। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, निम्न में से कौन सा एक कोयले का प्रकार नहीं है? एक कोयले का प्रकार कौन सा नहीं है आप ये बताइए। देखो पीट की बात करें ये भी कोयला होता है, ठीक है, एंथ्रो एंथ्रासाइट की बात करें ये भी कोयला होता है, लेकिन लोहा, लोहा एक कोयला नहीं है बेटा, लोहा एक कोयला, लोहा उल्का, ये ये क्या है? कोयला नहीं है, ये कोयले का प्रकार नहीं है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्ता आंसर होगा, देख लो, चेक कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, अट्ठाईसवां क्वेश्चन, विश्व के प्रथम सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? विश्व के सुपर कंप्यूटर की बात करें, प्रथम सुपर कंप्यूटर क्या है आपको बताना है। प्रथम सुपर कंप्यूटर है वो है सीडीसी 600, ये बिल्कुल राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक ही चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी ओर चलते हैं। यहाँ अट्ठाईसवां क्वेश्चन दोबारा रिपीट हुआ है। यहाँ देखो उनतीसवां क्वेश्चन है, आप जानते हैं इस क्वेश्चन का आंसर बताना है। देखो कोहरा बादल, आप कोहरा तो जानते हैं, जो कोहरा आ जाता है, बादल है, ठीक है, और जो कुहासा है के उदाहरण कौन कौन से आपको बताना है। उदाहरण कौन सा है आपको बताना है। देखो कोहरा का जो उदाहरण होता है वो एरोसॉल, जो एरोसॉल होता है वो एरोसॉल की तरह जम जाता है, एरोसॉल दिखाई देता है, तो ये एरोसॉल के सब उदाहरण होते हैं, बादल जमना एरोसॉल कहलाता है, ठीक है। तो ये राइट होगा ऑप्शन नंबर एक। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ बोला गया है तीसवां क्वेश्चन को देखिए, यहाँ आपसे पूछा गया बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र क्या होता है, फार्मूला बताना है, केमिकल फार्मूला क्या होता है बुझे हुए चूने का। तो आपको पता होगा बुझे हुए चूने को सी ओ सी ए ओ कहते हैं, और एक और होता है तो उसको बुझा हुआ, ये बुझा हुआ चूना होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्य आंसर होगा, डी इज राइट होगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन को देखेंगे, आप जानते हैं एडवर्ड जेनर ने निम्नलिखित में से किस बीमारी के टीके की खोज की थी? एडवर्ड जेनर ने, बहुत ज्यादा पूछा जाता है, एडवर्ड जेनर ने कौन से टीके की खोज की थी? पोलिया के, क्षय रोग के, रेबीज के। तो आप सभी को बताया चेचक के टीके की खोज की थी एडवर्ड जेनर ने। ऑप्शन नंबर जिसने दिया है सी बिल्कुल राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं। तो आप एक बार वीडियो को देखेंगे तो आपको सब समझ में आ जाएगा, कोई इशू नहीं वाला। आप वीडियो डेली डेली देखिए, आप बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। फटाफट हम क्वेश्चनों को लगाते हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए, कम टाइम में सब कुछ पढ़ो। यहाँ बोला गया है, देखो ये लेखक पूछा गया है, इसके लेखक कौन है, ठीक है, विंडफॉल कह सकते हैं, डी विंडफॉल के लेखक कौन है, लेखक या लेखिका कोई भी कह सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला, तैंतीसवें क्वेश्चन का आंसर सभी कमेंट सेक्शन में देंगे। जिसने भी दिया है दीक्षा वासु, बहुत ही बढ़िया है, दीक्षा ने लिखी थी ये, ठीक है, the wild of is right होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, विल्ड फॉल कह सकते हैं, द विल्ड फॉल, तो ये दीक्षा के द्वारा लिखी गई थी, बसु के द्वारा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर रहने वाला क्या है, देखो यहाँ बोला गया दिल्ली में जो था अलाउद्दीन खिलजी था, उसके शासनकाल की अवधि पूछी गई है। तो अलाउद्दीन की खिलजी की जो शासनकाल की अवधि थी वो क्या थी, आपसे पूछा गया। तो इस क्वेश्चन को देखिए, ये आपको सब लोग कमेंट सेक्शन में बताएंगे कब से कब तक जो अलाउद्दीन खिलजी था वो दिल्ली में उसने शासन किया था, ये हमसे पूछा है, इस क्वेश्चन को बताना है। अठारह बिल्कुल बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह इज राइट होगा, या फिर तेरह सौ तेरह सौ सोलह दोनों ऑप्शन नंबर राइट। देखो छियानवे से इज राइट होगा, छियानवे से छियासी से नहीं होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है परम सत्य आंसर होगा, ए इज राइट होगा, बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह तक। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ बोला गया है पाल साम्राज्य भारत के किस हिस्से से संबंधित थे? जो पाल साम्राज्य थे वो भारत के किस हिस्से से संबंधित है? तो आप सभी को पता है ये पूर्वी हिस्से से संबंधित है पाल के, तो पाल को इस तरीके से याद रखिए, पा से पहला, पा से पूर्व, तो पूर्वी हिस्से से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अंडो जो फंक्शन होता है वो कीवर्ड शॉर्ट की क्या होती है, इसकी शॉर्ट की क्या होती है?
जो अंडो कह सकते हैं फंक्शन का कीवर्ड सॉर्ट क्या होता है, ठीक है, शॉर्ट की क्या होती है इसकी शॉर्ट मतलब शॉर्ट, तो कंट्रोल जेड दबा दो, जेड का मतलब होता है कंट्रोल जेड दबाओगे तो जो हमने जो डिलीट किया है, जो हमने इरेज किया है, कुछ भी किया वो बैक आ जाता है, ठीक है, मतलब हमने कुछ डिलीट किया है तो वापस आ जाएगा कंट्रोल जेड से, ठीक है, तो ये होता है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, कंट्रोल बी से कंट्रोल सी से कॉपी होती है, कंट्रोल बी से पेस्ट होता है, और कंट्रोल यू से क्या होता है, कंट्रोल यू से अंडरलाइन हो जाती है, हमने कुछ लिखा है और उसके अंदर अंडरलाइन कराना है तो कंट्रोल यू का यूज करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इसको देखिए सैंतीसवां क्वेश्चन देखेंगे, जो जो कह सकते हैं खिरज जो खां थे निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित थे? खिरज जो थे, खिरज खां वो किससे संबंधित थे आपसे पूछा गया, किस राजवंश से संबंधित थे बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहेगा? सैद, ठीक है, सैद वंश से रिलेटेड थे, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी बिल्कुल राइट होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है अड़तीसवां क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है, अड़तीसवां क्वेश्चन आप बताएंगे। देखिए एक दिवसीय क्रिकेट जो विश्व कप है 2023 का मेजबान देश कौन सा है आपको बताना है, कौन सा 2023 का बनने वाला है एक दिवसीय क्रिकेट विश्व कप का 2023 में, तो आप सभी कहेंगे वो भारत बनने वाला है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए इज राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, उनतालीसवें क्वेश्चन आपके सामने, निम्न से कौन सा उच्च उच्चतम पर्वत शिखर गैर एशियाई है? मतलब कौन सा उच्चतम, मतलब सबसे ऊंचा जो पर्वत शिखर है लेकिन वो गैर एशियाई है, मतलब वो एशिया का पर्वत नहीं है, गैर एशियाई का मतलब ये हो गया, वो कौन सा होगा बताइए, उसका नाम आपको बताना है। एकांगुआ पर्वत इज राइट होगा, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है डी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने चालीसवां क्वेश्चन है और आप इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बताएं क्या रहने वाला। निम्नलिखित से कौन सा कंप्यूटर भारत आ, कौन सा कंप्यूटर का डाटाबेस सॉफ्टवेयर नहीं है? देखो बताएं निम्नलिखित में से कौन सा कंप्यूटर का डाटाबेस सॉफ्टवेयर नहीं है, आपको बताना है कंप्यूटर का कौन सा डाटाबेस सॉफ्टवेयर नहीं है। यहां बोला गया है देखो एमएस एक्सेस, ठीक है, यहां देखो एमएस वर्ड दे रखा है, तो एमएस जो वर्ड होता है ना, एमएस वर्ड जो कंप्यूटर का डाटाबेस सॉफ्टवेयर नहीं होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया बाकी सब होते हैं, ऑप्शन नंबर डी की ओर चलता है। लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, मैंने इकतालीस क्वेश्चन आपसे कहे थे, शायद चालीस से इकतालीस क्वेश्चन होंगे, तो ये क्वेश्चन देख लीजिए। निम्न से कौन ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है बताइए, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है बताइए। जिसने भी दिया है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ये ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा। ये थे इकतालीस क्वेश्चन। आप में मैं यही कहूंगा कि आप इन इकतालीस में क्वेश्चन में से केवल आप बीस से प्लस जाते हैं तो आप बहुत अच्छा टारगेट है, आपको कोई इशू नहीं रहने वाला, आप B.Ed Entrance Exam में सौ परसेंट सफल होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। बाकी क्लास का आपको टाइमिंग पता ही है कितने बजे से है, तो ये चलती है हमारी टाइमिंग जो जीएस की चलती है बेटा, वो आपको डेली क्लास मिल जाती है, वो मिल जाती है छः बजे से, शाम छः बजे से मिल जाती है। और वहीं आपको हिंदी की जो सॉरी रीजनिंग की जो क्लास मिलती है वो बनती है आठ बजे से शाम को, और जो हिंदी की क्लास मिलती है वो आपको मिलती है दस बजे से। दस बजे से आपको डेली हिंदी की क्लास मिल जाती है, अटेंड करेंगे। Thank you for watching this video, bye bye.